फाइनली फाइनली macOS Sonoma हम लोग के लिए आ गया है। जैसा कि कल वाले वीडियो में बताया था कि 26 सितंबर को आने वाला है, तो आ गया है। और देख रहे हैं कि इन डिवाइसेस पर आपको सपोर्ट करने वाला है। कल के वीडियो में भी बताया था, आज भी देख लीजिए कि अगर ये सब डिवाइसेस है और तभी सपोर्ट करेगा, आप पर आ गया होगा। अगर बात कर लिया जाए अपग्रेड का, तो अपडेट साइज देख रहे हैं। इसके साथ ही साथ कुछ फीचर्स भी बताए गए हैं, screen saver, widgets, video conferencing, Safari and passwords, message में, गेमिंग्स में, इन सारे यहाँ पर डिटेल दिए गए हैं कि ये ये चेंजेज किए गए हैं। वीडियो में आगे सारे चेंजेस को विस्तार से देखेंगे, करेंगे और क्या-क्या हुआ है वो सारा कुछ आएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में काफ़ी कुछ अपडेट किया गया है। इसके साथ ही साथ एसेसिबिलिटी ऑप्शंस में भी इसको इम्प्रूव किया गया है। तो ये सारे तमाम अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए बिना देर के अपडेट करते हैं। और इसके पहले साइजेस की बात कर लिया जाए तो देख रहे हैं कि 14.03 जीबी है मेरे मैक ओएस का साइज। तो अपडेट के बाद क्या साइज बढ़ता है या घटता है वो देखेंगे। तो चलिए अपडेट शुरू करते हैं। तो यहाँ से एग्री कर लेते हैं। एग्री करने के बाद आपको पासवर्ड डालना होता है, उसके बाद वेट करना है कि आपको कितना देर लगेगा। दोस्तों इसके अपडेट साइज़ की बात किया जाए तो काफ़ी बड़ा है। देख रहे हैं कि seven point seven zero G B इतना नेट की व्यवस्था कर लेना चाहिए तभी आपका होगा। तो दोस्तों ये कितना समय लेगा वो आगे मैं बताने वाला हूँ। फाइनली दोस्तों एक घंटे के बाद ये पूरा सिस्टम हो गया और ये अपडेट हो गया। आप देख रहे हैं कि इस तरह से स्क्रीन सेवर मूव कर रहा है, जो कि काफ़ी कूल इफेक्ट दे रहा है। और कसम से पहले ऐसा नहीं था, ये बिल्कुल पूरी तरह से चेंज लग रहा है। उसके बाद देखिए कि इस तरह का पॉपअप आएगा और ये पूछेगा कि पहले का आपका वॉलपेपर लगाना है या अभी का। नए वाले वॉलपेपर को स्क्रीन सेवर को कंटिन्यू कर दिए हैं। इस तरह से पॉपअप आ गया और macOS Sonoma का 14.0 अपडेट हो गया, बिल्ड नंबर वगैरह आपको दिख रहा है दोस्तों। इसके बाद अब बात कर लेते हैं इसके साइजेस की। तो जैसा कि आप देख रहे हैं उसमें 17 था, इसमें मैक ओ एस 18.19 जी बी आ गया कि एक जी बी का फ़र्क है। और अगर ऐप स्टोर की बात किया जाए तो इसमें अपडेट देख लेते हैं, अपडेट्स इतने सारे ऐप्स में भी आ गया है। तो चलिए इन सभी को अपडेट में लगा देते हैं, ये अपना काम करते रहेगा। तो Keynote, numbers, pages, WhatsApp, C P U X, iMovies, Canva, ये सब में आगे अपडेट कर लेते हैं, अपना काम करेगा। अब बारी बारी से फीचर्स देख लेते हैं। सबसे पहले फीचर्स की बात किया जाए तो वॉलपेपर में चला जाए। वॉलपेपर आपका दोस्तों 100 से अधिक दिया गया है, इस पर वॉलपेपर पूरा भर दिया गया है, वॉलपेपर की कोई कमी नहीं है। डायनेमिक वॉलपेपर से लेकर के कई तरीके का है और ये सारे आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड कीजिएगा तभी इसका मज़ा ले पाइएगा। और ये वॉलपेपर जो है आपको मोशंस के साथ मिलेंगे, यानी कि मोशंस करेंगे, मूवमेंट करेंगे, जो कि बहुत अच्छा फील आएगा। इसके साथ ही साथ लैंडस्केप में देख रहे हैं कितने सारे हैं, ये सारे आपको डाउनलोड करना पड़ेगा तभी आप इसको यूज कर पाइएगा। तो डाउनलोड ज़्यादा साइज़ नहीं लेगा, अगर आपके पास वाईफाई है तो ही ये कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आपका सारा नेट चला जाए, इसलिए ध्यान दीजिएगा। इसके साथ ही साथ अगर नीचे देखते हैं तो नीचे और सेक्शन आता है सिटी स्केप का। सिटी स्केप में भी काफ़ी सारा यूनिक वॉलपेपर दिया गया है।
अंडर वाटर में भी बहुत सारा दिया गया। ये सब नए नए वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाए। इसके साथ ही साथ आपको ऑटोमेटिक लाइट डार्क का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके हिसाब से आप अपने वॉलपेपर की जो इंटेंसिटी है उसको बढ़ा सकते हैं, लाइट कर सकते हैं, डार्क कर सकते हैं। नेक्स्ट नए चेंजेस की बात किया जाए तो वो है सीरी में। सीरी में अगर आप इंग्लिश और यूनाइटेड किंगडम सेलेक्ट करते हैं लैंग्वेजेस तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसमें आप हे सीरी या सीरी कुछ भी बोल करके इससे काम ले सकते हैं। दोस्तों अगर नेक्स्ट चेंजेस की बात कर लिया जाए तो ये आपको देखने को मिल जाएगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में। इसमें एक ऑप्शन है सेंसिटिव कंटेंट वार्निंग। इसमें आपको अगर न्यूड फोटोज़ और वीडियोज़ अगर आप ये शेयर कर रहे हैं तो ये वार्निंग देगा। इस ऑप्शन को ऑन कर देना चाहिए। ऑन करने से आपको ये ऑप्शन दिखेंगे और ये बहुत सेफ्टी के हिसाब से एक लेवल आपका बढ़ जाएगा। दोस्तों अब नेक्स्ट चेंजेस की बात कर लिया जाए तो वो है पासवर्ड में। पासवर्ड में आप यहाँ से एक सीधे ऑप्शन देगा, इसमें पासवर्ड आप अपना इंटर करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा सबसे ऊपर सर्च के पास new password and share group. यहाँ से आप ये सारी चेंजेस कर सकते हैं। उसके बाद पासवर्ड ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्लीन अप ऑटोमेटिकली एक ऑप्शन आएगा, इसको ऑन कर देना है। दोस्तों इसके बाद इसी में बैक जाने के बाद आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा और वो ऑप्शन है गेट शेयर्ड। इस पर क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शन पॉपअप जो है आ जाता है और यहाँ से शेयर्ड पासवर्ड एंड पासकीज को जैसे कि आप अपने आईफोन में यूज़ करते हैं इसको इस्तेमाल कर पाइएगा। नेक्स्ट चेंजेस की बात किया जाए तो वो है दोस्तों यहाँ से विजिट्स में, जो कि बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। आप अपने आईफोन्स की तरह ही आप अपने वॉलपेपर, आप अपने स्क्रीन पर ये सारे विजिट्स को आप रख सकते हैं। हाँ, विजिट्स की कमी नहीं है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें एक एडिट का ऑप्शन है, वहाँ पर जा करके कई तरीके से इसको ला सकते हैं और इसको ऐड करना बहुत आसान है। किसी भी विजिट के पास ले जाइए तो ग्रीन प्लस का ऑप्शन आ जाएगा और वहाँ से इसको ऐड कर पा रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, किसी को भी ऐड करना है वहाँ से खींच करके भी ले आइएगा तो चला आएगा और नहीं तो वहाँ से आपको प्लस पर कीजिए ये चला आएगा। तो ये ऑप्टिमाइजेशन बहुत अच्छा हो गया है और ये एक ज़रूरी था, मुझे बहुत दिक्कत होता था या बहुत लोगों को जैसे टाइम वगैरह देखना है तो ऊपर करना होता था, अब बिल्कुल आप सामने इसको रख पाइएगा। इसको रिमूव करना भी बहुत आसान है, आप ऑप्शन दिख रहा है माइनस का, वहाँ ले जाइएगा, ये बिल्कुल रिमूव का ऑप्शन आ जाएगा। उसके साथ ही साथ इसके कलर को भी आप अपने मैनुअली चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप देख रहे हैं कि आप ऑटोमेटिक कर सकते हैं या आप मोनोक्रोमिक कर सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप फुल कलर पर ही जाएं क्योंकि इसका पूरा जो विजिबिलिटी है बहुत शानदार दिखेगा, मज़ा आ जाएगा। तो इस तरह से आप ड्रैग कर सकते हैं, घुमा सकते हैं, बहुत ऑप्शन है। नेक्स्ट चेंजेस की बात किया जाए तो फेस टाइम में है। आप फेस टाइम कॉलिंग के दौरान आप बहुत बहुत तरह तरह के इफेक्ट ला सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ की बात कर लिया जाए वो सफारी में है और सफारी में जाने के बाद सेटिंग वाले ऑप्शन में जाइएगा तो वहाँ एक ऑप्शन पॉपअप आएगा यहाँ प्रोफाइल्स का। प्रोफाइल्स में अब आपको बहुत सारे स्कूल, कॉलेजेस, होम, ये सारे पर्सनल नए ऑप्शंस आ गए हैं। यहाँ से आप इसके कलर वगैरह एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ से अगर स्टार्ट यूजिंग प्रोफाइल पर क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो उसके बाद ये ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो यहाँ से सिम्बल्स वगैरह है, कलर है, फेवरेट्स है, यहाँ से सारा कुछ आप कस्टमाइज कर सकते हैं। तो ये एक नया ऑप्शन आ गया है सफारी में। इसके साथ ही साथ अगर आप एडवांस पर जाते हैं तो दोस्तों इस तरह से एडवांस में जाने के बाद एक ऑप्शन आपको दिखेगा इन ऑल ब्राउजिंग, इसको ऑन कर देना है क्योंकि ये जो ऑप्शन है आपको और सेफ ब्राउजिंग करने में बहुत हेल्प करने वाला है। तो सफारी में ये चेंजेस कर लिया गया है। दोस्तों अब नेक्स्ट चेंजेस की बात कर लिया जाए तो वो आपको मिल जाता है लाइब्रेरी में। लाइब्रेरी में आप जाइएगा तो कोई फोटो को आप आई बटन पर क्लिक करके इसका पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ तक कि फ़ोटोज़ में क्या है वो सारा कुछ डिटेक्ट करके आपको बता देगा। तो ये बहुत अच्छी चीज़ लाई गई है। तो मैं उदाहरण आपको दे रहा हूँ, जैसे कि यहाँ से क्लिक किए तो देखिए इसके लोकेशन के साथ साथ सारे इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है। पहले भी ऐसा था, लेकिन अब इसको और अच्छे से कस्टमाइज़ कर दिया गया है और इन्फॉर्मेशन को भर दिया गया है। दोस्तों इस वीडियो से ज़रा सा भी हेल्प हो रही है, जानकारी मिल रही है, बिल्कुल लाइक कीजिए इस वीडियो को। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करते आप लोग, प्लीज़ एक कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद चलिए नेक्स्ट चेंजेस की बात कर लिया जाए, वो है स्पॉटलाइट सर्च में। जी हाँ दोस्तों, स्पॉटलाइट सर्च में अब आप लिखिएगा या कहीं भी लिखिएगा तो आप अगर कैपिटल से लिख रहे हैं तो आपको एक नोटिफिकेशन देगा, एक आइकन्स आएगा और ये आइकन्स के बल पर आप जान पाइएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं ब्लू में कि आप मैं कैपिटल में लिख रहा हूँ। और ये सब जगह काम आएगा। मैं नोटपैड में देख रहा हूँ तो यहाँ भी देखिए ये बता रहा है कि आप कैपिटल लिख रहे हैं, स्मॉल कीजिएगा तो नहीं आएगा। नेक्स्ट चेंजेस की बात कर लिया जाए तो अब आपको जो टाइमर है वो ऊपर ही दे दिया गया है, आप टाइमर को आसानी से ला सकते हैं और इसको और अच्छे से कस्टमाइज़ कर दिया गया है। तो टाइमर भी सारे ऑप्शंस है जैसा कि आप देख रहे हैं। दोस्तों अब अगले चेंजेस की बात कर लिया जाए तो अगला चेंजेस जो है वो है फ्री फॉर्म में आया है। फ्री फॉर्म को अब किसी के साथ भी आप कोलाबरेट कर सकते हैं और इसका जो कनेक्शन करने का, बॉन्डिंग करने का जो तरीका है ईजी कर दिया गया। दोस्तों अब ऐप स्टोर में चला जाए तो ऐप स्टोर में भी बदलाव देखने को मिल जा रहे हैं। थोड़े थोड़े इसके जो अपीयरेंस है, कलर वगैरह है, इसको बदलाव किया गया है। दोस्तों बाकी मैं रिव्यू वीडियो इसका लाऊंगा, क्या क्या नया और ऐड किया गया है विस्तार से, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और देखते रहिएगा दोस्तों। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी और कोई सुझाव है दोस्तों वो ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों इसके साथ ही साथ और छोटे छोटे चेंजेस किया गया है जैसे आई मैसेजेस में, ये सब में भी। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।